हैं hallo everyone तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हूं और आज क्लास आपका एजैक्टिफ का next part और पिछले क्लास में एक चीज़ लिखा हुआ था ब्रैकेट में एक कॉंसेप्ट आथा जहां पर मैं ब्रैकेट में कुछ option लिखा हुआ था है ना तो उस बारे में आपको बता एड़ वर्ब आता है एड़ वर्ब आता है ठीक है और एक बताया था इसी के साथ कि लिंकिंग वर्ब अगर रहे लिंकिंग वर्ब रहे तो इसके साथ इसके बाद जो आता है वो आता है एड़ेक्टिव तो इस पॉइंट को ध्यान में रखना चाहिए हमेशा है ना यह आदाड रख सकते हो, आपल करके, एबिल एड करके, ठीक है, यहाँ पर क्या है, इसका मिनिंग देख लो, adjective के last में यह आता है है ना तो इसी तरिके से आपको ध्यान में रखना है कि ए4 action verb action वर्ब के बाद हमेशा एड़ वर्ब आता है linking वर्ब के बाद आपका adjective आता है इसका शुरू वाला लेटर और इन दोनों के last वाला लेटर है ना तो ऐसे आपको ध्यान में रखने थे अब यह practice batch आपका completely different है, इसको बोलते है personal guidance, इसको join करने के लिए आपको इस पर message करना होगा, सिर्फ hi hello नहीं कहना है, वहाँ पे जाओ, और अपने personal demand को भी मत रखना वहाँ पे, जाना और simply वहाँ पर लिखना personal guidance, मैं आपको procedure send कर दूँगा, उसके लिए कुछ pay करने होते हैं, क्य जार तो हैने अभी तक, जड़ा देख लो, next क्या है, अभी आपका most confusing adjective देख रहेते हैं हम लोग, तो आज हम लोग इसको complete कर देंगे, मतलब most confusing adjective को, उसके बाद फिर हम लोग अच्छे अच्छे rules देखेंगे, अच्छे से concept को देखेंगे, जो adjectives के होते हैं, ठीक है, तो य कोई भी ऐसा confusion नहीं रहने वाला आपके पास, देख लो, दो concept हैं इसके based पर, first concept है कि little जो है, ये uncountable noun के पहले आता है, और few जो है, ये countable noun के पहले आता है, कैसे याद रखोगे, इसको मैं बता देता हूं, थोड़ा सा clue देख लो, मतला uncountable noun जो singular में होता है, उसके पहले little लगता है, और countable noun और few के बाद मतलब plural countable noun होगा, कैसे याद रखना है, ध्यान दो, little में देखना और few में देखो कि सबसे ज़्यादा letters किसमे हैं, तो इसमें आप पाऊगे कि little में सबसे ज़्यादा letters हैं, क्योंकि इसमें 6 letter हैं, इ ऐसे ध्यान रखा करो, तो जब भी exam में पूछे, इस से related कि कौन सा इन दोनों में से use करना है, तो ध्यान में सबसे पहला concept आना चाहिए आपका, कि यह uncountable noun है, या फिर आपका countable noun है, ठीक है, अगर uncountable noun है, मतलब बड़ा है, है न, countable से बड़ा है, इसमें ज्यादा letters है, तो ज्यादा letters वाले के साथ ज्यादा letter वाला use करना है, मतलब little और countable के साथ आपको few use करना है, ठीक है, यहां तक clear है, अब जड़ा देखो, इसके meaning से related फिर question पूछे जाते हैं, कैसे पूछे जाते हैं, यह वाले concept में आप देखो गए भी, यहाँ पर meaning क्या है, देख लो, little और few का meaning होता है, नहीं के बराबर, बिल्कुल नहीं के बराबर, ठीक है, यह negative sense में use होता है, और a little और a few का मतलब होता है, थोड़ा और फिर कुछ, इसका positive meaning में use करते हैं हम लोग, और the little और the few का मतलब होता है, पूरा का पूरा, सब का सब, इसका यह meaning होता है, जो कुछ भ किसी के पास ए है और किसी के पास दा है तो हम लोग इसको इस तरीके से समझेंगे कि अगर किसी के पास ए है इसका मतलब है कि उसके पास कुछ तो है कुछ थोड़ा तो है और अगर किसी के पास दा है इसका मतलब उसके पास सब का सब है है ना इस सेंस को पकड़े रहना अब little और few के पहले तो कुछ नहीं है ना ए है ना दा है कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब है कि कुछ नहीं है मतलब इसके पास नहीं के बराबर है तो इसका meaning हो गया नहीं के बराबर ठीक जहां रखना फिर से दूरा दू लिटल और फ्यू सिर्फ रहे इसके पहले ए और दा अगर नहीं है तो इसको क्या समझेंगे कि इसके पहले कुछ नहीं है मतलब नहीं के बराबर है तो इसका मिनिंग ही हो गया आपका लिटल और फ्यू का मिनिंग हो गया थोड़ा और कुछ फिर दा लिटल और दा फ्यू मतलब दा है इसके पास दा है मतलब सबका सब है इसके पास पूरा का पूरा है इसके पास तो इसका मिनिंग ध्यान में रखना दा लिटल और दा फ्यू का कि इसको जल्दी-जल्दी मुझे करने थे और समझ भी जाओगे बहुत अच्छे तरीके से देख लो क्या है फर्स्ट कोशन क्या है यहां पर देखो ट्राय करो इसके लिए यह है ही रिच्ट हॉम लिविंग असाइड और अधर वर्क बट हिस फादर हैड लेफ्ट दा हॉम अर्लियर अब यहां पर देखो यह कहना चाहरा है कि वह अपने घर पहुंच गए लिविंग असाइड और अधर वर्क मतलब सारे वर्क को पीछे चोड़ते हुए साइड में रखते हुए वह कहां चल गए अपने घर पहुंच गए बट हिस फादर हैड लेफ्ट दा हॉम लेकिन उसके पिता जी जो थे वो घर को छोड़े फ्यू मिनट्स अर्लियर कुछ देर पहले ही यह बताना चाहरा है अब यहां पर यूज हुआ आपका फ्यू का ध्यान दो फ्यू का यूज हुआ है मिनट्स जो है आपका यह है आपका क्या काउंटेबल नाउन और अभी अभी मैंने बताया कि काउंटेबल नाउन के पहले छोटा वाला यूज होगा मतलब फ्यू यूज होगा तो इसका यूज तो यहां पर करेक्ट है उसके बावजोद भी क्या एर्र है इसको देखेंगे है ना देखो अब को कि मिनट्स कैसे है काउंटेबल नाउन तो मैं ब इसी तरीके से अगर आप देखो गए बहुत सारे ऐसे अनकाउंटेबल नाउन है जैसे मनी मनी आपका अनकाउंटेबल नाउन है लेकिन रूपीस अगर रूपीस की बात करें तो रूपीस आपका क्या है रूपी या रूपीस यह काउंटेबल नाउन है तो इस तरीके से हम catch करेंगे कि minutes आपका countable noun है तो इसके पहले क्या आएगा छोटा वाला countable छोटा है uncountable से तो छोटा वाला यूज होगा few तो few यहाँ पर correct है लेकिन उसके बावजूत कैसे error है यह समझो meaning क्या बताना सारा है कि वो कुछ ही देर पहले मतलब उनके पिता जी कुछ ही देर पहले घर से निकल चुके थे है ना तो कुछ के sense में यहाँ पर बोल रहा है ना तो कुछ के sense में थोड़ा देर पहले के sense में थोड़ा वाला meaning कौन देता है a few देता है तो इसका यूज यहाँ पर यह होगा कि a few minutes earlier यहाँ पर इसका य तो सब के सब पूरा का पूरा होता है तो सब के सब मिनट जितने थे उसके पास उससे पहले निकल चुके थे ऐसा नहीं से निकलता ना यहां पर से निकलता कि कुछ ही देर पहले वह घर से निकल गए सिर्फ फ्यू भी रखते हैं तो भी गलत हो जाता है क्योंकि फ्यू का मतल नहीं के बराबर minutes थे उसके पास उसके पहले निकल चुके जीरो के बराबर थे उनके पास minutes ऐसा तो नहीं कहते यहां पर कहते हैं कि कुछ देर पहले वो निकल चुके थे तो इसका मतलब कुछ के sense में a few होगा है ना तो यहां पर few के जग़ा पर a few लगाना पड़ेगा आपक चाय के बारे में सर्च करोगे अब यहाँ पर चेक करो कि तुम कुछ इंस्टॉक्शन्स वहाँ पर पाओगे तो यहाँ पर इंस्टॉक्शन्स है इसका मतलब किया यह प्लूरल में है एक्जाम भी देने जाते हैं तो एहां अ पर और यहां अंट पड़ेगे कैन कि स्कूर्फ य्विज करोगे तो तो क्या सिर्फ करोगे गर few इंस्ट्रक्षन्स करते हो तो ये बताना चाहरा है कि उसका मतलब बहुत अब सब्सक्राम अब इसका भी नहीं है कि इसका मतलब ये भी नहीं कि दफ यू लगा देंगे इसका मतलब ये नहीं कि सबके सब हम वह आ पर ये instructions वहां पर पा जाएंगे CEO n है ना अैसा भी नहीं कह सकते तो यहाँ पर आपको क्या use करना पड़ेगा औफ यू उझ करना पड़ेगा की कुछ कुछ instruction वहाँ पर आपको ऐसा मिलेगा जो आपको कुछ hope देगा several important points के उपर समझ गए तो इन दोनों जगह में हमने देखा कि यहाँ पर few के बदले और यहाँ पर a little के बदले दोनों जगह पर a few होगा क्यों होगा यह भी समझ गए ठीक है अब देखिए next question देखिए 40 second number में आपको fill in the blank कर रहा है यहाँ पर money is needed to save his life अब यहाँ पर बताओ money क्या है uncountable, accountable तो countable है uncountable यह uncountable है मतलब बड़ा वाला है uncountable ना होन है तो uncountable के पहले हम लोग little लगाते हैं क्या लगाते हैं little लगाते हैं तो अब सवाल एक खड़ा होता है कि little तो लगाएंगे तो सिर्फ little लगाने से काम चलेगा या फिर a little लगाएंगे यही confusion चलेगा अभी तो आपको बताना है देखो little तो लगाएंगे यह तो समझ गया क्योंकि uncountable है अब little सिर्फ लगाते हैं तो इसका मतलब हो जाता है कि कुछ नहीं के बराबर कुछ नहीं के बराबर अब little सिर्फ लगा देंगे तो क्या कुछ नहीं के बराबर वनी नीडेट है उसके life को बचाने के लिए ऐसा तो झाहतें यहां पर यह कहते हैं कि कुछ pix money की आश्वारी थी उनको उनके life को save करने के लिए यह बताना चाहरा है तो कुछ के सेंटेंस में आपको क्या करना पड़ेगा और लिटल लगाना पड़ेगा समझ रहो दा लिटल भी नहीं लगा सकते क्यों नहीं लगा सकते क्यों कि इसका मतलब हो जाएगा कि सेंटेंस में कही ना कहीं हिंट किया हुआ रहना तो a little होगा समझें अब यहाँ पर यह किलियर हो जाएगा सब के सेंस वाला में देखो यहाँ पर है मनी यहाँ भी मनी है अनकॉंटिबल है तो जाहर सी बात है कि little होगा अब यहाँ पर है all stolen money she had was all stolen तो सब के सब चोरी हो गये तो all stolen एक जो वड़ दे रखा है इसी से पता चल गया न क्या पता चल जाए कि सब का सब चोरी हो गया तो सब के सब में क्या यूज़ करते है a little अफिर the little जाहिर शी है दा लीटल का प्रियोग यहां पर होगा क्योंकि इंते रखा है सिंटेंस में और सबका सब अगर चोरी करने गया है वहाँ पे इसका मतलब uncountable Calvin is on countableption doubt Premade उन कैकर का हम लोग creation बनाते हैं ना और नहींं बनाते यहांपर uncountable dezमान है तो इसके पहले क्या लगना चाहिए इसके पहले लगना चाहिए लिटल चलो इसके पहले लगेगा थोड़ा बहुत भी केर है तो अगर उसके पास थोड़ा बहुत भी केर करता है तो जायर सी बात है फुलिश तो होगा ने और सब का सब अगर केर करता है ऐसा अगर सेंस दे इसका मतलब जायर सी बात है फुलिश होगा ने लेकिन सेंस बता रहे हैं वो फुलिश है तो फुलि लिटल का इस्तेमाल होगा ना कि अलिटल और ना कि दा लिटल के लिए नेक्स टाप का में और फ्री फ्रॉम फॉल्स अब यहां बोला है कि इनसान जो होते हैं वो क्या होते हैं फ्री फ्रॉम फॉल्स होते हैं मतलब दो समुक्त होते हैं ऐसा कहेंगे इसको अब देखो में क् countable uncountable countable countable के लिए हम लोग क्या इस्तिमाल करते है few लगाते हैं तो अगर simply few लगा देते हैं तो इसका मतलब हो जाएगा कि नहीं के बराबर main जो है वो free from fault है ऐसा तो यह नहीं बताना चाहरा है यह बताना चाहरा है कि कुछ ऐसे इनसान हैं कुछ ऐसे आदमी लोग होते हैं जो दो समुक्त होते हैं तो कुछ के सेंस में बता रहा है इसलिए यहाँ पर a few होगा the few भी नहीं होगा क्यों? क्योंकि the few लगाएंगे इसका मतलब सब के सब जितने main हैं वो सारे free from false है तो वो भी गड़बड हो गया इसलिए यहाँ पर a few होगा आपका ना कि the few और simply few भी नहीं होगा तो इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा? a few क्लियर है? अब next है आपका words he spoke were full of wisdom मतलब जितने सारे सब्द वो बोले full of क्या थे? wisdom तो इस वाले point को भी पकड़ कि आप समझ सकते थे कि full of wisdom का मतलब है कि जितने सारे बाते हो बता होगा सब के सब full of wisdom होंगे मतलब कोई अगर भासन दे रहा है जिसका मतलब ने कि 50% 40% बुद्धी मत्ता वाली बातें करे और बाकी क्या करे? मुर्कता वाली बाते करे ऐसा तो कोई करता नहीं है तो किसी को अगर हम respect देते हैं तो यह कहते हैं कि वो जितने भी सारे words बोल गए सब के सब full of wisdom थे तो इस वाले point को भी पकड़ कि आप कह सकते थे कि यहां बताना चारा है कि सब के सब वाले sense में अब सब के सब के sense में लोग क्या करते हैं तो the little या the few लगाते हैं लेकिन यहां पर words है क्या? words आपका countable noun तो countable noun के पहले हम लोग क्या लगाते हैं? few लगाते हैं तो इस हिसाब से यहां पर the few हो जाएगा समझ रहो? तो the few words he spoke were full of wisdom यह इसका अंसर होगा the few clear? अब जराब बात करते हैं आगे देख लो आगे क्या concept क्या है देखो अब इसको एक बार फिर recap कर लो देख लो क्या था यह दोनों concept यहां पर ध्यान रखना है कि uncountable बड़ा है तो little बड़ा है little के साथ uncountable के पहले little और countable noun के पहले few का इस्तिमाल होता है इतना clear है फिर little और few का मतलब नहीं के बराबर है कैसे याद रखेंगे क्योंकि इसके पहले नहीं के बराबर है इसके पहले कुछ भी है ना तो little और few का मतलब होता है नहीं के बराबर a little a few है इसका मतलब इसके पास थोड़ा कुछ तो है और थोड़ा बहुत कुछ क्या है a है ना a है मतलब इसके पास थोड़ा कुछ है the little है मतलब इसके पास सब का सब है पूरा का पूरा है जो कुछ भी था उसके पास पूरा का पूरा है तो meaning भी समझ गए कैसे इस्तिमाल करना है ये भी समझ गए अब ज़रा बात करते हैं आगे देख लो आगे है आपकर यहाँ पर concept number 15 ये कह रहा है कि the most, a most और simply most के बीच क्या difference है इसको देखेंगे है नब देखो यहाँ पर है कि the most का मतलब है कि ये super related degree को बताता है a most का मतलब इसका meaning ही होता है very, अगर a most आप कहीं देख रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि most के पहले तो हमेसा दा लगता है तो ओ गलत है ا以前 अ भी लगा हुआ ए भी इसके पहले लगा हुआ है तो इसका मतलब होता है very है और का इस्तिमाल हम जानते हैं कि सुपरलेटी डिग्री में नहीं करतें क्या करता है तो खेर होता है और इसका होता है उस होता है ठेक है और यहां पर सिंप्ल मॉष्ट है तुब मोष्ट अगर ना ऐ अधिकांस हो तो इसके पहले दा का यूज नहीं करते और नहीं ए का इस्तेमाल करते हैं ठीक है सिर्फ मोस्ट का यूज करेंगे जब वो अधिकांस का सेंस देता है अभी आप सब को समझ जाओगे और मैंने एक ऐसा एक्जामपल लिया है जिससे आप यह दो कॉंसेप्ट को स का मतलब यह हुआ कि positive degree है यह और यह है comparative degree और यह है आपका super related degree तो यहाँ पर मतलब यह है कि जब भी हम move करेंगे तो positive degree से comparative degree जा सकते हैं comparative degree से super related degree को जा सकते हैं यहाँ पर positive degree से directly super related degree भी जा सकते हैं अगर एक sentence में दोनों का इस्तिमाल हुआ हो positive degree और comparative degree और comparative और super related तो directly हम पॉजिटिव से जा सकते हैं, comparative, comparative से जा सकते हैं, superlative और positive से superlative भी जा सकते हैं, लेकिन हम reverse नहीं जा सकते हैं, superlative से comparative नहीं जा सकते हैं, comparative से हम लोग positive भी नहीं जा सकते हैं, और directly superlative से हम लोग positive degree को भी नहीं जा सकते हैं, तो इस sequence को ध्यान में आपको रखना है, अगर ए यह नहीं जा सकते हम लोग इतना धियां रखना ठिक बेटर से बीद भी नहीं जा सकते समझ गए तो क्या बताया इस concept में कि sequence आपको हमेशा धियां रखना कि positive से comparative जा सकते हैं और पॉजिटी इसे superlative भी जा सकते हैं लेकिन reverse हम नहीं move कर सकते हैं देखो कैसे समझोगे यह सारे concept को इसके लिए आपके लिए question देखो यहाँ पर क्या बताया है कि you must revise it well as it is the most important chapter अब यह गलत क्यूँ है यह मैं sentence को पहले भी discuss कर चुका हूँ है न सेम sentence से देखो यहाँ पर क्या है यहाँ पर यह दा most का इसके फिसके बताया है तो हम लोग जाते हैं कि सूपर लेट्इव का कब हम लोग इस्तहिमाल करतेश्य का इस्तेमाल करते हैं जब एक को हम one versus all का हम लोग क्या करते हैं compare करते हैं लेकिन यहाँ पर तो किसी से comparison ही नहीं एक यह single chapter के बारे में बोला है, जो बोला है कि ये बहुत ही important chapter है, है ना, तो one versus all रहता, तो the most हो जाता, अब ये कैसे हो सकता था, मालिया जा last sentence में रहता, कि you must revise it well as it is the most important chapter in your syllabus, है ना, in your syllabus, बस इतना सा लिखा रहता, तो the most correct हो जाता, क्योंकि in your syllabus, आपके syllabus में और सारे कई chapters हैं, जिससे तुलना किया जारा है किसी एक के बारे में, है ना, और उसको बताया जारा है कि वो the most important है, तो one versus all वहाँ पर हो जाता, लेकिन यहाँ पर in your syllabus, जैसे कोई सब्दी हाँ पर लिखा हुआ नहीं है, इसका मतलब किसी single chapter का description है, describe किया हुआ है, और किसी से compare यहाँ पर नहीं किया गया, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, super later degree का इस्तेमाल नहीं होगा, तो क्या होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए positive degree का, है ना, compare भी किसी से नहीं किया ज़रा दूसरे से, तो भी यहाँ पर comparative degree नहीं हो सकता, तो simply यहाँ पर क्या होगा, positive degree, और positive degree के लिए अभी मैंने बताया कि very लिख सकते हो, है ना, very important, you must revise it well as it is very important chapter, ऐसा कह सकते हैं, अब very लिख सकते हैं, तो जहर सी बात है कि a most भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्या कर सकते हैं, a most भी लिख सकते हैं, क्योंकि a most का मतलब होता है, very, gap है, a और most में gap है, यह ऐसा नहीं कि a most समझ लेना कोई बाद होता है, तो यहाँ पर क्या होगा, you must revise it well as it is very important chapter, and you must revise it well as it is a most important chapter, तो the most और a most में क्या फरक हैं, a most का हम लोग यूज़ करेंगे, very के sense में, है ना, और positive degree में, और the most का मतलब super later degree में, अब next देखो, next में दोनों concept आपके clear हो जाएंगे, देखो, यहाँ पर our first trip was the most interesting one, but the second one was even more interesting, अब यहाँ पर बोला है कि दो के बारे में compare किया हुआ है, तो दो के बारे में, मतलब first trip के बारे में, और second trip के बारे में, है ना, यहाँ पर देखो, है ना, तो मान लिया जाए, पहला concept तो समझ गए, कि दो के बीच comparison हुआ है, इसलिए the most नहीं होगा, क्योंकि the most का इस्तेमाल हम करते हैं, सुपर लेटी डिगरी के लिए, दूसरा, इसका क्या, सेम सेंस में पकड़ने की कोशिश करना, यहाँ पर क्या है, अगर the most है यहाँ पर, और second में है more interesting, यहाँ पर है the most interesting, इसका मतलब है कि हम move कर रहे हैं, कहां, सुपर लेटी डिगरी से, इसका कमपरिटी डिगरी, देख रहे हो, पहले सुपर लेटी डिगरी का इस्तेमाल किये, फिर बाद में कर रहे हैं किसका, कमपरिटी डिगरी, तो हमने क्या बताय था, कि सुपर लेटी से कमपरिटी नहीं जा सकते हैं, और यह conclusion वाला पार्ट है आपका, second वाले के बारे म में यहाँ पर comparison है, first trip के बारे में और second trip के बारे में, अगर second के बारे में ही बता दिया गया है, कि वो more interesting है, तो जैर से बात है, वो comparative डिगरी बताया है, तो first वाला क्या होना चाहिए, comparative होना चाहिए, नहीं, क्या होना चाहिए, positive डिगरी, क्योंकि अभी अभी बताया कि positive से कि दो ही के B artistic माल नहीं करेंगे पहला दूसरा इसको कैसे लोग कैसे और सकते हैं कि हम लोग कभी शब्स किंपर कर ली जा सकते हैं लेकिन यह कंक्लूवीडिनác सेकेंड वाले के बारे में उना चाहिए तो पॉसिटि繼續 में होना चाहिए है ना तो पॉसिटीट डिग्री में क्या करोगे करने के लिए यहां लिखोगे our first trip was very interesting यह कर सकते हो तब यह positive डिग्री में आ जाएगा second तरीका है कि very का इस्तेमाल मतलब a most का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहां पर क्यों क्योंकि a most का मतलब भी होता है क्या very समझ रहे हो तो यहां पर क्या लिखेंगे our first trip was a most interesting one समझ गे इतना तो समझ रहे हो कि आप लोग अब चलो यहां पर समझ गे दोनों concept को next आपका यहां पर देखो the most of the injured persons are out of danger यहां पर बोला है कि अधिकांस injured persons से वह क्या थे खत्रे से बाहर थे तो अधिकांस का sense दे रहे हां पर most तो आपर दर क्यों लगाओगे simply ना दर लगेगा ना यह लगेगा क्या लगेगा simply होगा most of the injured persons are out of danger क्योंकि यह sense देता है अधिकांस का तो अधिकांस का sense देता है अधिकतर का sense देता है तो simply यहां पर most का इस्तेमाल होगा ना कि दमोस्ट और इमोस्ट का clear अब जड़ा चलते हैं next concept के ओपर एक बार फिर से revise कर लो यहां पर देख लो कि दमोस्ट जो होता हो super later degree में यूज होता है अब most का इस्तेमाल वेरी के सेंस में होता है पॉस्टी डिगरी में और most simply रहे तो इसका मतल होता है अधिकांस ठीक है और इस sequence को मत भूलना positive से हम लोग comparative degree जा सकते हैं comparative से principle letter जा सकते हैं और यहां पर directly positive से सुपर लेटी भी जा सकते हैं लेकिन कभी भी हम लोग reverse में नहीं जा सकते ठीक है इस तरीके से हम लोग नहीं जा सकते ठीक है अब देख लो मतलब एक भी अगर यहां पर आपका स्ट्राइक कर जाता है एक्जाम में कि दमोश्ट यहां पर क्यों नहीं होगा तो दो रूल से हम लोग इसको काट दिये है ना दोनों को समझ लिए अब जो देखो नेक्स्ट है आपका फार के बारे में हम लोग सेंटेंस में नहीं करते मतलब अफर्मेटिव सेंटेंस में नहीं करते जबकि नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस में इसका इस्तेमाल हम करते हैं जैसे अगर मैं कहूं यहां पर कि आवर स्कूल इस फार फ्रॉम यह यह कंप्लीटली गलत है जबकि हम लोग स्पो तू लगा दो अब फिर इसके पहले राधर लगा दो जिसको कह सकते हो our school is too far from here our school is rather far from here यह हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन simply far का इस्तेमाल positive sentence में नहीं कर सकते हैं अगर आपको far को हटा कर कोई नया सब्द का इस्तेमाल करना हो तो इसको कह सकते हो positive sentence में कि our school is a long way from here यह ना far के बदले a long way का इस्तेमाल भी कर सकते हैं positive sentence में लेकिन far का इस्तेमाल simply हम लोग positive sentence में नहीं कर सकते हैं अगर उसके जगा पर कुछ करना हो तो too far लगा दो rather far लगा दो और फिर a long way from here यह भी कह सकते हो अब negative sentence में कैसे इस्तेमाल होता है देखो यहाँ पर बोला our school is not far from here तो यह negative sentence है ना not का इस्तेमाल हुआ है तब यहाँ पर far correct है अब फिर कह सकते हो is our school far from here तो यहाँ पर क्या है कोस्टन मार्क है मतलब क्या यह अपका interrogative sentence है तो जायर से बात है यहाँ पर far का इस्तेमाल correct है है ना तो simply ध्यान में रखना है कि far का इस्तेमाल हम लोग positive sentence में नहीं करते है अब जरा बात करते हैं अगला concept के उपर देखो यह कह रहा है कि certain और a certain के बीच क्या फरक है भाई तो सबसे पहले बात समझो कि दोनों का meaning होता है unknown है ना अग्यात वैक्ति हाँ फिर जिसका description नहीं दिया हुआ है sentence में पहले मानलिया जाए एक sentence है ऐसा करके कुछ भी sentence है एक बार क्या किया हो किसी वैक्ति के बारे में किसी बाई के बारे में आप यहाँ पर discuss किये हो और same sentence में बाद में भी जाके इस बाई के बारे में डिसकस किये हो तो इस second time discussion कर रहे हो ना इसका मतलब है कि यह second time जो भी इसका discuss कर रहे हो यह अग्यात नहीं है यह unknown नहीं है क्यों क्योंकि इसके बारे में हम पहले से discuss कर चुके हैं same sentence में और फिर same paragraph में समझ रहो ध्यान से तो अग्यात वैक्टी के बारे में discuss करना हो unknown वैक्टी के बारे में discuss करना हो जिसके बारे में पहले से जिक्र नहीं हो रखा है पहली बार उसका इसका इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर spoken English में अगर आप इसका इसका इस्तेमाल करना चाहते हो दोनों होता है countable noun के पहले certain भी और a certain भी लेकिन फर्क क्या है कि अगर singular रहे तो उसके पहले a certain लगाएंगे अगर वो countable noun plural है तो इसके पहले certain लगाएंगे यह से आपको एक clue मिल गया होगा कि अगर इसके पहले a लगा हुआ है इसका मतलब यह singular है इतना ध्यान में रखना जैसे example में मैंने लिया है she made a certain boy yesterday वह कुछ अग्यात लड़कों से कल मिली थी यह कह रहा है तो यहाँ पर क्या यह singular है singular के पहले क्या लगाएंगे a certain clear और यह सा पहले a certain नहीं लगाएंगे certain लगाएंगे clear तो a certain और certain में क्या फरक है यह आप समझ गया है next concept को देखो यहाँ पर all और whole को ले करके क्या है all और whole को ले करके बहुत जादा confusion है देखो इसका मतलब क्या होता आ और whole को मिंनिंग होता है संपूर्ण अब देखो यहाँ पर इस्तिमाल कैसे होता है, तो इसका इस्तिमाल, all का इस्तिमाल जो होता है, एक countable noun के पहले भी होता है, और uncountable noun के पहले भी होता है, है ना, countable noun, लेकिन ध्यान रखना कि all के बाद आपका क्या होना चाहिए, plural होना चाहिए, noun, ठीक है, और singular uncountable noun भी हो सकता है, ध्यान देना अगर uncountable है तो singular होना चाहिए अगर countable noun है तो plural होना चाहिए all के बाद इतना तो ध्यान रखोगे और ये बताता है वैक्तियों आ वस्तों की संख्या को ये संख्या को बताता है नंबर्स को बताता है लेकिन whole जो है ये word जो है whole का इस्तेमाल हुआ है कि इसके बाद plural noun आता ही नहीं पहला पॉइंट second point क्या है कि वैक्तियों और वस्तों के संख्या के बारे में बता रहा है ये है ना संख्या को बताता है ये किसी नंबर को बताता है अब जड़ा देखते हैं हम लोग किसके उपर यहां पर example देख लो यहां बोला है all the books were sold ये correct है कैसे all का इस्तेमाल हुआ है अब इसके बाद क्या है आपका countable noun है और ये भी plural में है ये भी correct है है यहां पर all the money has been spent सारे पैसे खर्च कर चुके गए अब ये money जो है वो क्या है uncountable है तो भी सके पहले और का prayer किये लेकिन होल का हम यहां पर इसे कंभा और कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते whole the book was sold ऐसा नहीं कर सकते whole the money has been spent ऐसा भी नहीं कर सकते हैं तो चैसे कह सकते हैं देखो इहां पर हे हर whole body was covered, उसके संपूर्ण अंग covered थे, ढखे हुए थे, तो संपूर्ण के बारे में यहाँ पर बता रहा है, इसी तरीके से the whole town, पूरे के पूरे town, संपूर्ण town के बारे में बता रहा है, the whole of Delhi, अब यहाँ पर किसी particular town का नाम लिखा रहे हैं, तो उसके पहले off का प्रियोग करते हैं, यह समझ लेना, जिससे यहाँ town था, तो town के पहले कोई proportion नहीं लगा, whole town के बारे बता रहा है, लेकिन proportion लगाना है, तो यहाँ पर उस town का नाम mention होना चाहिए, इसी तरीके से the whole country के बारे बता रहा है, the whole of इंडिया बता रहा है, मतलब country का नाम आगया specific तो इसके पहले off का इस्तेमाल किया गया है, बस इतनी सी बात आपको ध्यान में रखने थे, ठीक है, यहाँ पर आप notice कर रहे होगे एक चीज़ क्या, कि टाउन जो है, यह क्या है, आपका uncountable क्या के सकते हो इसको, कि plural में नहीं है, टाउन नहीं है, ध्यान देना, यह टाउन में नहीं है, वही तो concept में अभी भी बताया देखो, कि होल का प्रियुक जो होता है, यह plural noun इसके बाद नहीं आता, तो टाउन लिखे यहाँ पर, करेक्ट, और डेली तो आपका proper noun है, फिर इसी तरीके से क्या है यह, countries नहीं है, country है, इंडिया है, proper noun, इतना समझ रहे होगे आप लोग, है ना, तो इसका यह concept था, अब जराब बात करते हैं, आगे देखो, अच्छा, एक बात में बताना चाहता हूँ, बहुत लोगों को लग रहा कि हॉस्पोस हो रहा है, बहुत ज्यादा concept हो रहे हैं, तो आप एक काम क्या कर सकते हो, कि simply example पर focus करो, अगर यह सारे आपको याद करने में, आप फिर ध्यान में रखने अग्जाम में इससे related पूछ दिया, तो आप डिरेक्टली दिमाग में strike करेगा आपके, है ना, तो ध्यान में आपको क्या रखना है, कि example पर ज़्यादा focus करो, बाकी concept खुद भी याद हो जाएंगे, है ना, देखो concept of, 20th number concept क्या है, यहाँ पर use of other बताया हुआ है, other के बार करते हैं, जैसे कहते है, the other hand, तो hand क्या आपका, accountable noun, hands भी होता है, है ना, और singular रे चैप प्लूरल रे, इसके पहले the other hand कह सकते हैं, the other boys भी कह सकते हैं, the other book भी कह सकते हैं, singular में, और the other books भी कह सकते हैं, plural में, यह सारे correct हैं, ठीक, अब देखो यहाँ पर एक अगला जो पॉइ होता है, लेकिन वो singular भी रे तो भी चलेगा, plural भी रे तो भी चलेगा, सिर्फ ध्यान रखना है कि uncountable noun के पहले हम लोग other का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर बात करते हैं, हम लोग use of another के बारे में, another के बारे में क्या आपको ध्यान रखना है, देख लो, another का use singular countable noun के लिए होता है, है ना, singular countable noun के पहले other का भी इस्तेमाल होता था, मतलब यहाँ पर plural के पहले नहीं करेंगे, another का इस्तेमाल, जैसे another books कहना गलत है, लेकिन another book कहना correct है, तो आप इस example का ध्यान में रख सकते हो, है ना, another book correct है, another books गलत है, plural नहीं होना चाहिए इसके फिर लोग mistake क्या करते हैं, कई बार another के पहले and का इस्तेमाल कर देते हैं, another book कर देते हैं ऐसे करके, जो की गलत है, कैसे, क्योंकि another में ही already and छुपा हुआ है, तो आप extra and क्यों लगा रहे हो, समझ रहो ना, तो इसलिए another के पहले and का इस्तेमाल नहीं करते, and another book कहना गलत है, another another book सभी है, अब another books कह सकते हैं क्या, नहीं, क्यों, क्योंकि अभी अभी देखा कि another का परयोग हम लोग plural के लिए नहीं करते हैं, हम लोग simply singular के लिए ही करते हैं, लेकिन other जो था, इसके पहले other जो था, वो singular और plural noun दोनों के पहले हम लोग इसका इसका इस्तेमाल कर सकते थे, ठीक है? और countable होना चाहिए था वो. अब देख लो, यहाँ पर another के बारे में और सारी जो points हैं वो. यहाँ पर क्या है कि another के बाद numeral adjective अगर रहे. यहाँ पर देने वाली बात यह थी, कि अभी मैंने आपको बताया कि another के बाद plural नहीं होना चाहिए. अनदर के बाद plural नहीं होना चाहिए, क्योंकि singular countable noun ही होना चाहिए. लेकिन plural भी होगा, लेकिन उसके लिए condition है. वही condition को देखने जा रहे. देखो, क्या है उसका condition? इसका condition है कि another के बाद अगर कोई numeral adjective रहे, जैसे two, three, four रहे, तो उसके बाद जो भी noun आएगा, वो plural में होगा. जैसे another ten year कहना कलत है. अगर बीच में numeral यहां पर adjective आ गया है, है ना, one, two, three, four ऐसे करके numeral adjective कहते हैं उसको, तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे? singular नहीं रखेंगा, उसको plural में रखना पड़ेगा. जैसे another ten years, अब आप गोगे, sir, another one year कह सकते हैं क्या? another, another, one, year, यह तो plural में year नहीं है, तो यह करेक्ट है, क्योंकि one जो देता है sense, यह देता है singular का, है ना, तो उस case में करेक्ट है, बाकी two के बाद जितने भी start होते हैं, plural वाले, numeral adjective, वो अगर बीच में आ जाए, देखो, यहाँ पर बोला है, कि another का परयोग affirmative sentence में होता है, negative sentence में इसका इस्तेमाल नहीं होता, ध्यान रख पाओगे? इतना ध्यान रखना है आपको, कि another का परयोग जो होता है, यह positive sentence में होता है, negative sentence में नहीं होता, लेकिन अगर negative sentence में करना हो तो any other का प्रयोग करें बहुत अच्छा concept है देखो यहाँ पर बोला है यहाँ पर बोला है she doesn't want another book यह आपका बिलकुल गलत है कैसे? क्योंकि इसका sentence में negative sentence में इसका use हम लोग नहीं करते किसका? another का है ना? तो another का negative sentence में नहीं करते हैं सिंपली किसमें करते हैं positive sentence में तो इसलिए यह गलत हो गया लेकिन बोला है कि अगर आपको करना है अगर use other सब्द का इस्तेमाल करना है तो another के बदले any other कर दो यह correct हो जाएगा negative sentence में भी यहाँ पर है she doesn't want any other book यह आपका correct हो जाएगा और यहाँ पर है she wants another book मतलब positive sentence है तो यह बिल्कुल correct है लेकिन negative sentence में इसका इस्तेमाल नहीं करते लेकिन negative sentence में अगर इस्तेमाल करना है तो आप another के जगह पर any other कर दो तब जा करके correct हो जाएगा तो यह तीन sentence को मैं फिर से पढ़ देता हूँ मतलब दो sentence को she wants another book correct है she doesn't want any other book यह correct है अगर कहें she doesn't want another book तो यह गलत हो जाएगा इस example को ध्यान में रखना correct अब जड़ा देख लो next concept है आपका much और many के बिच क्या difference है देख लो सबसे पहली बात कि much जो sense देता है यह quantity को देता है quantity यानि की uncountable noun के बारे में यह बता रहा होता है और many जो है many बता रहा होता है numbers के बारे में इन numbers के बारे में बता रहा होता है और much बताता है quantity और फिर amount के बारे में uncountable noun के बारे में और many जो है वो contable noun के बारे में है वही चीज़ है यहाँ पर लूँंत देखे этом कि मैंज के बाद उन्कॉंटबल सिंगुलर णाओं होना चाइए मेनी के बाद कंटिれज नाओं होना चाहिए दोनों को ध्यान मेरखना है मतले मैं अगर मेनी आगया तो उसके एक बादka टोरल में ही होना चाहिए हैं इतना तो ये बात है देखो जैसे हैं यहांपर there were not much chocolates left in the box अब यहां पर चोकलेट नाओन है countable एक count कर सकते हैं तो यह countable नाओन हुआ तो countable के पहले मच का इस्तेमाल कैसे कर गए यहां पर क्या लिखना पढ़ेगा there were not many chocolates left there were not many chocolates left in the box तो मच के जगह पर यहां पर इन्जोइमेंट इन्जोइमंट नहीं करती। इसका प्लूरल और में रखशा नहीं करते। अब यहां पर देको यह मतलब भच्पन से जानते से अभी जो मैंने बताया अब यहाँ पर many a का परियोग है many a का परियोग many के साथ a लगा हुआ है यह कहा है कि इसके बाद आने वाला जो भी noun और verb होगा वो दोनों ही singular होते हैं जिहां देना, दोनों ही singular होंगे जैसे यहाँ पर है many boys have come to attend the class अब यहाँ पर मेनी के साथ A नहीं लगा है तो जहर शी बात है कि मेनी के बाद आपको बताया कि प्लूरल होना चाहिए और काउंटबल नाउन होना चाहिए यह तो बिल्कुल करेक्ट है लेकिन अगर मेनी के साथ A लगा दिये और यहाँ पर बॉइस है है ना तब तो यह सही है लेकिन यहाँ पर देखो सही नहीं है देखो मेनी के साथ मेनी A के साथ हम लोग नाउन को भी सिंगुलर में रखेंगे मतलब मेनी अब वाई होगा ना कि वाईस पहला पॉइंट सेकंड की वब भी इसके साथ हैव आया है जो की गलत है यहाँ पर हैज होना चाहिए है ना सिंगुलर में होना चाहिए तो वही बता रहा है कि अगर मेनी के साथ A लग गया तो उसके बाद आने वाला जो भी नाउन और वाब होगा दोनों सिंगुलर होने चाहिए तब करेक्ट होगा तो यहाँ पर क्या correct होगा many a boy has come to attend the class ध्यान देना इस point को लगेगा ऐसा तुम्हें लग सकता है exam में कि many है तो इसके बात many a है तो many a के बारे में specifically अपने नहीं पढ़के गया हुआ है सिर्फ many के बारे में पढ़के गया हुआ है लगेगा कि इसके पास तो boys जो है यह correct होना चाहिए have भी correct होना चाहिए इसके इसाब से लेकिन यह गलत है अगर many के साथ यह आ गया तो इसको singular में लखो boy और इसको भी singular में लखो has come to class come to attend the class यह correct होगा ठीक है अब next point है much के बारे में देखो कि much का इस्तेमाल comparative degree के पहले किया जा सकता है लेकिन many का नहीं जैसे कहेंगे he is much more intelligent than you correct है ऐसा हम लोग बोलते भी है he is much more intelligent than you है ना spoken में भी ऐसा करते हैं तो यहाँ पर क्या many का इस्तेमाल कर सकते हैं he is many more intelligent than you नहीं यह गलत हो जाएगा I am much younger than you तो much correct है many younger than you नहीं कह सकते हैं ठीक है ध्यान देने वाली बात एक चीज़ और है यहाँ पर देखो एक example हम और लेते हैं there are there are many more examples many more examples there are many more examples in this book in this book अब यहाँ पर बता आप अब भी मैंने बताया कि more intelligent के पहले सिर्फ much आता है मतलब comparative degree के पहले मच आता है many नहीं आता फिर अंगर than तो अंगर भी यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है क्या comparative degree तो इसके पहले much आता है many नहीं आता लेकि यहाँ पर more सब्द का इस्तेमाल है फिर यहाँ पर many जो है वो correct कैसे है यह sentence बिल्कुल correct है तो ध्यान देने वाली बात है कि more सब्द का इस्तेमाल यहाँ पर comparison को सोग करने के लिए नहीं बता रहा क्योंकि अगर comparison होता तो वहाँ पर than का इस्तेमाल होता समझ रहो तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि more than something ऐसा कुछ नहीं है यह बता रहा है कि बहुत सारे examples है तो इसलिए यह sentence correct है यह ना इस चीज़ को ध्यान में आपको रखना होगा कि यहाँ पर more जो है यह comparative degree नहीं है अगर comparison के लिए इस्तेमाल हुआ रहता more का तो उसके पहले many का इस्तेमाल नहीं करेंगे much का इस्तेमाल करेंगे ठेक है अब जड़ा देख लो next जो fourth number बता रहा है fourth number क्या बता रहा है affirmative sentence में much और many का पर्योग object से पहले नहीं होता इसके अस्थान पर क्या कर सकते हैं यह ध्यान में रखो क्या कहा है यहाँ पर affirmative sentence और positive sentence में object के पहले जो direct object होता है उसके पहले much और many का इस्तेमाल नहीं करते हैं negative sentence में कर सकते हैं जी कर सकते हैं और interrogative sentence में कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं लेकिन affirmative sentence और positive sentence में object के पहले हम much और many का इस्तेमाल directly नहीं कर सकते अगर करना हो तो आप क्या कर सकते हो many के स्थान पर a great many of का इस्तेमाल करो a good many of का इस्तेमाल करो a large number of का इस्तेमाल करो great numbers of का इस्तेमाल करो a large number of का इस्तेमाल करो large numbers of का इस्तेमाल करो अगर much का इस्तेमाल करना हो तो directly much का इस्तेमाल नहीं कर सकते object के पहले क्या करना पड़ेगा अगर इस्तेमाल करना ही है तो इसके जगब पर करो इस सारे words का इस्तेमाल कर सकते हो ध्यान देने वाली बात यह है कि a lot of, lots of, plenty of, enough of मैं दो चार बार पढ़ देता हूँ ताकि आप भूलो नहीं a lot of, lots of, plenty of, enough of फिर से देखो a lot of, lots of, plenty of, enough of यह जो चारो words है यह जो चारो words है यह many और much दोनों के sense में इस्तेमाल कर सकते हैं ध्यान रखोगे और बाकी यह सारे को simply हम क्या कर सकते हैं मेनी के पहले बदले यूज कर सकते हैं और यह जो words है इसको हम सिर्फ और सिर्फ much के जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन यह चारो जो words है यह हम दोनों के बदले इस्तेमाल कर सकते हैं तो क्या बताया है यहाँ पर देखो फिर से concept को देखो कि positive sentence में affirmative sentence में object के पहले हम much और many का इस्तेमाल नहीं करेंगे अगर करना ही है तो यह सारे word का इस्तेमाल करेंगे ठीक है देखो जैसे यहाँ पर क्या है यहाँ लिखा हुआ I know many men मैं बहुत सारे आदमियों को जानता हूँ तो यहाँ पर क्या है आपका यहाँ पर गलत कैसे हो गया क्योंकि यहाँ पर object man है man है तो इसके पहले हम लोग many मच का इस्तेमाल नहीं करेंगे अगर करना हो तो क्या करोगे यहाँ पर लिखो I know a lot of man many के जग़ब पर a lot of का इस्तेमाल कर सकते हैं मच के स्थान पर भी a lot of का इस्तेमाल किया जाता है या फिर आप कह सकते हो I know a large number of man a large number of भी कर सकते हो यह correct होगा समझ रहे हो और यह sentence कैसा affirmative है मतलब positive sentence है फिर यहाँ पर he has much money अब money uncountable नहीं इसके पहले much आया तो आपको लग रहा हुआ correct होना चाहिए लेकिन बिल्कुल गलत है क्यों? क्योंकि money के पहले अब फिर किसी भी direct object के पहले यह object है यह subject है ही और यहाँ पर I subject और object के भी फरक तो जाते हो कि बच्पन से थोड़ा बहुत यहाँ पर money जो है यह object है यह प्लेंटी ऑफ मने यह भी कह सकते हो तो much के बदले क्या इस्तिमाल करेंगे मेनी के बदले क्या इस्तिमाल करेंगे दोनों के बदले क्या इस्तिमाल कर सकते है यह मैं यहाँ पर mention कर दिया हूँ अच्छे तरीके से ध्यान में रखने की कोशिश करना था न, एक-दो रदे वार पड़ो कि समिज में आ जाएगा, कैसे ध्यान में रखो करे, मेनगे मेनी हैं, अब को भी मेनी चुपा हुआ हैं मतलब मेनी के जगह पर इस्थिमालकर सकते हैं, और मेनी का सिस्थिमाल कर कर सकते हैं, कोईठिटी तो बताता है तो यह नंबर है तो नंबर का इस्तेमाला मच के साथ नहीं कर सकते हैं फिर है नंबर तो नंबर है मतलब मेनी के साथ इस्तेमाल करेंगे मच के साथ तो नहीं करेंगे फिर है लार्ज नंबर आफ नंबर आफ नुमिरस सारे नंबर वाले बाते ही हैं तो यह याद रखने की र पर इस्तिमाल होगा क्योंकि मेनी का इस्तिमाल हम नंबर के लिए इस्तिमाल करते हैं मच का इस्तिमाल करते हैं क्वांट के लिए तो डिल है ना क्वांटिटी यह सारे हम लोग इस्तिमाल करते हैं किसके लिए यह सारा सुख कर रहा है कि हम क्वांटिटी के लिए इस्तिमाल क पुर्यमिक्त भी कहसकते हैं deal to इससे आपको कन्फूजब्स नहीं करना है न यह सप्सक्राइब ह데 जगेत पर मतलब की नंबर के लिए भी इस्तेमाल करते हैं और कौइंटिटि अनि बेसिक चीज़ें जो आप बच्मन से करते आए हो थोड़ा बहुत भोल गया होगे तो आप इस से रिवाइज कर लोगे है ना लेकिन असली कॉंसेप्ट क्या है एज्जेक्टिव के उपर अब धीरे धीरे देखेंगे और जल्दी क्लास को मतलब इस चैप्टर को हम लोग क्य करेंगे खत्म करेंगे हैंना और चलो ठीक है अपको लाइक वगरे कर दिया करो काफी डी मौटिवेटेड हो जाता हूं आज कल बहुत लोगों का कोशन दासर कितना कमाओगे कितना सारा डाल देतो वह एक बात मैं बताओं आपको जाकर करके देख लेना पूरे रिसर्च कर लेना इसके उपर 1000 व्यूज के उपर अल्मोस्ट 12 से 15 रुपिय बनते हैं या फिर कह सकते हो कि 5000 व्यूज के उपर एक डॉलर बनता है आपका तो एक डॉलर का मतलब क्या हुआ राउंड 70 रूपिस है ना तो यह 5 गुना है 70 75 मान लो और 15 अगर इसको मानोगे तो 15 75 यहां पर यह ना तो 5 गुना मतलब 1000 व्यूज में 15 रुपिय बनते हैं आप जाकर के मेरे चैनल पर जाकर करके चेक करो कि कितने वीडियो में 1000 व्यूज आ रहे हैं मैं एक वीडियो को डालता हूं तो पता चलता है कि तीन दिन चार दिन हो गए 200 व्यूज भी नहीं आ रहे 300 आते हैं तो बताओ मैं आपके लिए क्यों काम करूं अगर आपको एड्स भी नहीं देखे जाते हैं अगर आप से आप सारे वीडियो को डाउलोड करके देखा करोगे तो आपको ठीचर भला क्यों पढ़ाएगा है ना और प्यार तो वन साइड होना नहीं चाहिए दोनों सारे मैंने अभी लिखा हुए है लास्ट वाले में चला जाओ देखो यह सारा जो मैं पॉइंट लिखा हूँ यह सारा आपको क्या लग रहा है इतना आसान है टाइप करना बहुत मेहनत है यह ना जितने भी एक्स्टर टाइम बसते हैं मेरे पास मैं आपके लिए डिवोट करने के लिए यह ना चाता तो उतना शौट में भी कर सकता था लेकिन मैं चाता हूँ आपको जो भी मिले कंप्लीट मिले तो यह मत सोचा करो कि सर एड पूरा का पूरा भरपूर लगा रहे हैं पैसे पूरा च्छाप रहे हैं अगर वैसा होता है ना तो बहुत सारे यूट करो यूटूर डेले चोड़तें जाकर के डेटा अब पता कर सकता है यूटुब पे मतलब यूटूब पे अरर्निंग नहीं है यूटूब के खूरू अर्निंग रहे हैं तो आप लोग arrest 5 फिर वो का न्हीं होता है नहीं मतलब personal guidance के थू ठोड़े बहुत student आते जिसके फू बात नहीं है इतने दिन तक आपको पढ़ाते आया हूं आगे भी पढ़ाते रहूंगा और प्रोग्रेस कैसे है यूटूब का यह मैं बताता हूं जैसे मालियाजा एक साथ आप लोग पचास सो डेर सो लोग एक बार लाइफ आकर के वीडियो जब चल रही होती एक साथ सा अकवर्ड लगता है तो तब जाकर के प्रोग्रेस है अगर एक साथ लाइफ आकर के देख रहे हैं प्रीमेर वाले वीडियो को आकर के सब लोग देख रहे हैं तो थोड़ा सा प्रोग्रेस है और जिस तरीके से मैं डालता हूं दो दिन में तीन दिन में चार दिन में सो 200 वीडियो व्यूज आते हैं कोई प्रोग्रेस नहीं है ना यूटुब हमारे वीडियोस को भेजता है किसी तक और आपको जान करके हरानी होगी कि पिछले कुछ दिनों से 10 सब्सक्राइबर आते हैं दिन भर में 5 आते हैं, 8 आते हैं, समझ जाओ कि क्या प्रोग्रेस है यहां पर, हैं ना, क्यूंकि हम ने तो कभी ज़्यादा क्या कहते हैं उसको, रिक्वेस्ट तो कहिए नहीं किसी को, कि भई, शएर करो, लाइक करो, जबढ़ दसती करो, ये करो वो करो, जहां भी है, मेरे विडियो को परचार करो है ना अगर कहता तो शायद कुछ प्रोग्रेस हो जाता सब्सक्राइबर बढ़ जाते लेकिन कि कितना बार कहूंगा थक जाता हूं कहके तो उससे अच्छा है कि नहीं कहो जैसे चलने दो है ना मैं अपना काम कर रहा हूं आप अपना फर्द समझो तो चलिए बह चलिए बैट है तो प्रचार कर देह बद्वेश्ग में प्रचार करें अपना।